हेलो गाइस, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग काफ़ी अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपको एक Real Bridal Makeup करके बताऊंगी कि मैं इनका मेकअप कैसे की थी। आप वीडियो पूरा लास्ट तक देखें तो आप भी घर बैठे सीख सकते हैं और अपना और किसी का भी आप मेकअप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं, चलिए मैं आपको बताती हूँ ना, नहीं तो वीडियो आगे बढ़ जाएगा। सबसे पहले तो मैंने इनका क्लींजअप किया था क्ली, क्लींजर से, ठीक है, थोड़ा सा मसाज करके उसके बाद फेस क्लीन कर ली थी, ठीक है। उसके बाद आपने देखा होगा कि मैं मेकअप फिक्सर मैं यूज की थी। स्टार्टिंग में ही मैं मेकअप फिक्सर यूज कर ली थी, उससे अच्छा मतलब चेहरे पे ग्लो आ जाता है। तो फ्रेंड्स आप वो देख लिए। उसके बाद मॉइस्चराइज़र में लगाई थी। उसके बाद ये देख लो, किरलॉन का है, किरलॉन का है फाउंडेशन है, एफ एस है और इसको आ, इसका नंबर है एफ एस, ठीक है। और उसके बाद ना थोड़ा सा इसमें ऑयल मैं डाली थी, मे, मेकअप का ही ऑयल होता है वो मैं यूज की थी। तो पहले दोनों को ब्लेंड कर ली थी मैं, ठीक है। और मैं जो भी दिखाती हूँ फ्रेंड्स, हम अपने चैनल पे ना रियल वर्क ही दिखाती हूँ, क्योंकि मैं अलग से कोई मॉडल वॉडल अभी मैं फ़िलहाल नहीं करती हूँ। तो मैं आ, किसी भी कस्टमर को काम करना है मैं पूछ लेती हूँ, यदि वो बोलता है तो मैं करती हूँ। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये आ, मैं थोड़ा सा मैं भूल गई थी। तो ये क्या है ना, प्राइमर है। प्राइमर नहीं भी लगाते तो भी मतलब चल जाता है, क्योंकि मैं मेकअप फिक्सर लगा ली थी। लेकिन फिर भी मैं यदि किसी ब्राइडल को तैयार करती हूँ ना फ्रेंड्स, काफ़ी एक एक चीज़ याद करके स्टेप बाय स्टेप करने की कोशिश करती हूँ, ताकि उससे क्या होता है फ्रेंड्स, बहुत अच्छा बेस बनता है ना, तो बहुत अच्छा मेकअप आप करोगे ना तो धीरे धीरे आप देखोगे उसमें इतना अच्छा ग्लो आ जाएगा, इतना अच्छा ग्लो। एक घंटा होने के बाद ना, मेकअप करने के एक घंटा बाद इतना अच्छा ग्लो शाइनिंग आ जाता है, लगेगा प्लास्टिक पेंट हुआ है दीवार पे, कैसे होता है उस तरह से पेंट हुआ है। और अच्छा से आप तरीके से करोगे तो बहुत ही नेचुरल और लगेगा ही नहीं कि आप मेकअप किए हो। और इतना चेहरा में शाइनिंग रहता है, इतना बढ़िया लगता है फ्रेंड्स। कभी भी मैं किसी का भी करती हूँ तो इतने लोग तारीफ़ करते हैं कि मैं क्या बताऊँ, रियल रियलिटी में बता रही हूँ फ्रेंड्स। तो आप ये देख सकते हैं, मैं प्राइमर भी लगा ली थी और ये मैं कंसीलर लगा रही हूँ। ये पीएसी का कंसीलर है फ्रेंड्स, ठीक है। और ये मैं कंसीलर भी लगा रही हूँ, तो आप देखो मैं कैसे लगा रही हूँ। और जो आ, और फ्रेंड्स उस दिन ना ब्राइडल था और तीन लोगों को मुझे तैयार करना था, तो मैं जल्दी जल्दी इनका वीडियो भी बना रही थी, आगे में शूट कर रही थी। और वो लोग का भी प्रेशर था क्योंकि सबको टाइमिंग से जाना होता है पार्टी में, सात बजे सबको तैयार होना था। ये ब्राइडल खुद आई थी, लेट हो गया था, मैं इनको तो बहुत पहले बुलाई थी, ती, साढ़े तीन बजे के अराउंड बुलाई थी और ये आई थी ये आई थी कम से कम छः बजे, हाँ छः बजे आई थी। फिर इतना लेट हो गया था, लेकिन फिर भी मैं कभी भी नहीं बोलती हूँ कि हम काम नहीं करेंगे हमसे, मतलब मैं यदि लेट भी होता है ना तो मैं कोशिश करती हूँ कि जितना जल्दी फास्ट काम करो। ये फ्रेंड्स आप ये नहीं सोचना कि मैं फास्ट काम कर रही हूँ, थोड़ा सा वीडियो मैं फास्ट कर दी हूँ। तो आप देख लो कंसीलर भी लगाई हूँ और आइज को मैं थोड़ा आ, सेट की हूँ लूज पाउडर से, ठीक है। तो ये देख लो आईब्रो डिफाइन कर रही हूँ। आप स्टेप बाय स्टेप पूरा देखो, लास्ट तक देखोगे ना तो पक्का I hope कि आप भी बहुत अच्छा मेकअप आर्टिस्ट बन सकते हो, बहुत अच्छा मेकअप कर सकते हो। आप वीडियो को कहीं से स्किप नहीं करना, नहीं तो बहुत कुछ छूट जाएंगे। मैं आपको बहुत इसमें ट्रिक और ट्रिप्स ज़रूर बताऊंगी ताकि आप हमारे कस्टमर भी हैं ना तो वो उनको पता होना चाहिए कि मैं कैसे मेकअप करती हूँ, कौन-कौन सा प्रोडक्ट मैं लगाती हूँ। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद है कि हमारे कस्टमर भी ज़रूर जाने कि मैं किस तरीके से मेकअप करती हूँ। और क्योंकि आके तो मेरे पार्लर पे मैं रियल काम कर रही हूँ, यदि मैं ब्राइडल कर तो वो तो देख नहीं रहा है, वो देख नहीं रहे हैं, तो कम से कम मैं चाहती हूँ वीडियो, वीडियो के माध्यम से दिखाऊँ कि मैं किस तरीके से अपने पार्लर पे ब्राइडल को तैयार करती हूँ। और यदि ब्राइडल एग्री है वीडियो बनवाने से तो ज़रूर मैं बनाती हूँ, और नहीं है तो कोई बात नहीं है। और फ्रेंड्स देख लो आईब्रो डिफाइन मैं कर ली, उसके बाद आईब्रो को मैं सेट कर रही थी, ठीक है। आईब्रो पाउडर से, ये सेटिंग पाउडर है, आईब्रो सेटिंग पाउडर मैं इसको सेट कर रही थी। यदि आपके पास प्रोडक्ट, हमारे पास तो बहुत सारे हैं और छोटा सा दुकान है, इसके वजह से पता नहीं चलता है, बहुत सारा भीड़ हो जाएगा ना तो कभी-कभी ब्रश नहीं मिलेगा, कभी-कभी ब्लेंडर नहीं मिलेगा, कभी-कभी मतलब होता है दिक्कत। तो फिर भी मतलब मैं कभी नहीं, ऐसा नहीं होता ये नहीं है तो वो नहीं करेंगे, मेरे को पूरा बारीकी से ध्यान से काम करना रहता है और मैं करती भी हूँ, बहुत अच्छे से करती हूँ। कोशिश करती हूँ कि हंड्रेड टेन परसेंट मैं काम अच्छा करूँ ताकि कोई कंप्लेन नहीं आए। लेकिन मैं यहाँ तक ज़रूर देखी हूँ कि किसी को कितना भी कर दो ना, आ, आ, किसी किसी को आदत होता है नुक्स निकालने को तो वो निकाल ही देता है। वैसे ये लड़की बहुत ही अच्छी थी फ्रेंड्स, बहुत अच्छी, ये खुद इंजीनियर है।
और बहुत अच्छी थी, कभी कुछ नहीं बोली कि हाँ हाँ मैम ऐसे कर दीजिए वैसे कर दीजिए, कुछ भी नहीं, अपने तरफ से कुछ भी नहीं। वो उसको लगा कि आप मैम मेरे से ज़्यादा आप जानते हो, इसलिए आप आराम से करो और अच्छा से बस कर दो, मैं आपको आ, मैं डिस्टर्ब नहीं करूँगी। मैं उनको बोल दी थी कि डिस्टर्ब भी नहीं करना आप, मैं करूँगी, आप मेरे पे बस भरोसा रखो, मैं बहुत ही आ, अच्छा तैयार कर दूँगी। और कभी कोई कंप्लेंट, आप बीच बीच में नुक्स निकालोगे तो फिर काम गड़बड़ हो जाएगा। क्योंकि कभी-कभी कोई कोई लड़की लोग, मैं बहुतों का तैयार की हूँ तो मैं देखी हूँ आइज़ मेकअप ऐसे ना करो वैसे नहीं करो, ये पोछो वो पोछो, बार बार तंग करेगा ना, वो उसी का मेकअप ख़राब होने का चांस रहता है। वैसे मैं उसका भी नहीं ख़राब करती हूँ, कभी किसी का भी नहीं ख़राब करती हूँ। ये लड़की तो इतनी अच्छी थी कि मैं क्या बताऊँ, लाइफ में पहली बार ऐसी ब्राइड मुझे मिली है जो कि कुछ भी नहीं बोली कि हाँ आंटी मुझे ऐसे कर दो वैसे करो, कुछ भी नहीं। मैं जैसे उनको तैयार की वैसे तैयार हो गई और काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। आप लास्ट में ज़रूर देखना, पूरे देखो स्टेप बाय स्टेप, तो आप खुद आप भी कर लोगे और आप खुद देखोगे इनको कि ये कैसी लग रही है। और नोज के पास फ्रेंड्स उनको थोड़ा सा कट गया था क्योंकि वहाँ पर थोड़ा सा स्टिच हुआ था, एक्सीडेंट होगा, हुआ होगा वह। और फ्रेंड्स मैं आप देख सकते हो आई मेकअप मैं कर रही हूँ। आई मेकअप ये पैलेट है हमारे पास रेवलॉन का, रेवलॉन का पैलेट है फ्रेंड्स, काफ़ी वाटर प्रूफ, आप गर्मी में करो ठंडी में करो कभी भी करो तो ये थोड़ा सा भी नहीं फैलता है, इतना अच्छा प्रोडक्ट है ये ना। और काफ़ी मतलब अच्छा से कभी नहीं फैलता भी नहीं है। और मैं इनको ज़्यादा कुछ आई मेकअप में मैं नहीं दी थी क्योंकि मुझे इतना ये लेट आई थी, खुद छः बजे आई थी, सात बजे इनको एकदम रेडी होना था, सात बजे आप समझ सकते हो कैसे मैं कर लेती एक घंटा के अंदर। और, और इनकी सिस्टर भी बोल रही थी कि मुझे भी तैयार कर दो, तो मेरे को जल्दी जल्दी काम करना था, इसलिए मैं आई मेकअप में ज़्यादा कुछ काम नहीं की। मैं सोच रही थी आई मेकअप कुछ अलग दूँ, लेकिन टाइम नहीं रहने की वजह से मैं जल्दी जल्दी इनका आई मेकअप सिंपल ही मतलब कर दी थी। और काफ़ी अच्छा था, सिंपल में ही था तो बहुत अच्छा था, ऐसा नहीं है कि ख़राब था। आप फ्रेंड्स यदि ब्लेंडिंग करते हो तो बहुत अच्छे से ब्लेंड करना ज़रूरी होता है, क्योंकि ब्लेंडिंग अच्छा होगा तो ही आई मेकअप अच्छा होता है। तो आप देख सकते हो, आप ध्यान से देखो और देख लो, मैं लगाई हूँ तो मैं जल्दी जल्दी उनको ब्लेंड भी की हूँ। यदि हमारे कस्टमर दो चार भी आ जाते हैं, तैयार करना हो कितना भी लेट क्यों ना हो, मैं सबको करके ही भेजती हूँ और मैं टाइम से कर देती हूँ, इतना फास्ट मैं काम करती हूँ। मेरे साथ बहुत ऐसे घटना घटा है जो कि एक घंटा के अंदर एक एक बार में तो मैं की थी, बिलीव मी, कम से कम मैं एक घंटा हाँ तीन घंटा या एक घंटा, सॉरी याद नहीं है, हाँ तीन हाँ तीन घंटा में शायद मैं ग्यारह गो की थी। हाँ अभी याद आ गया, ग्यारह गो। उसको ना किसी आ, मतलब दूसरे पार्लर में वो गई थी तो मेकअप काफ़ी ख़राब कर दी थी, काफ़ी मतलब बहुत ही ख़राब, बहुत ही गंदी लग रही थी। और दो तीन लेडीज़ लोग मेरे पास भी आई थी तो उनको मैं तैयार की, इतनी खूबसूरत लग रही थी ना। तो फिर वो लोग आई साथ में जाने के लिए, तो देखी कि ये सब काफ़ी अच्छी लग रही है, तो फिर अपना मेकअप तुरंत हटवाई और फिर मेरे से मेकअप करवाई। समझ लो कि ये उसको मैं तीन घंटा के अंदर ग्यारह लड़की को मैं तैयार की थी। तो कभी ऐसा नहीं होता है कि मैं किसी को भी मतलब चली जा चली जाए। एक घंटा में भी मैं इतना फास्ट काम करती हूँ, इतना फास्ट कि किसी को मैं जाने भी नहीं देती हूँ और सारे को काम करके और अच्छा काम करके भेजती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं काम कर दी बहुत। और आप देख सकते हो बीच में मैं हाईलाइट ग्लिटर में लगाई हूँ थोड़ा सा आइज़ को बड़ा करने के लिए, और काफ़ी सिंपल मतलब आई मेकअप की हूँ, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मुझे सारा और दो कस्टमर भी खड़े थे मेकअप कराने के लिए, तो और मैं किसी को छोड़ती भी नहीं हूँ। मैं चाहती हूँ कि सारा काम हो जाए, और यदि छोड़ती हूँ तो <laughs> फ्रेंड्स आप समझ सकते हो मेरा ही नुकसान होता होगा ना, इसलिए आप देख लो मैं बहुत जल्दी फास्ट फास्ट काम कर रही थी। और ये आई मेकअप ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। और ये आप देख सकते हो लाइनर मैं लगा रही हूँ, लाइनर है ये फेसेस का लाइनर है, हाँ फेसेस कनाडा का है। फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा है और आप देख सकते हो कैसे मैं लगा रही हूँ। दोनों में आप इक्वल काम करना है। यदि आप इस आइज़ में राइट तरफ का यदि आप किए तो लेफ़्ट तरफ भी उसी तरह मिला के ही आपको करना है, ठीक है। आई मेकअप तो आप देखो स्टेप बाय स्टेप देखो, आप काफ़ी अच्छे से समझ लोगे। आई मेकअप भी मैं काफ़ी सिंपल में बताई हूँ। और आप देख सकते हो आई लेसेस में लगा रही हूँ। आई लेसेस का कॉर्नर मैं थोड़ा थोड़ा कटिंग कर ली हूँ और ग्लू के साथ फिर मैं इसको लगा दी हूँ। आई लेसेस फ्रेंड्स ये आई मैजिक का है। आई मैजिक भी काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा है और मतलब नेचुरल नेचुरल इफ़ेक्ट देता है फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा लगता है। और बिना आई मेकअप का कभी भी ब्राइडल आप तैयार ना करें। और कभी-कभी मेरे साथ हुआ है गाँव में किसी को करना पड़ा है तो मैं काफ़ी अच्छा मेकअप की हूँ। और आई ये पलक भी नहीं है लेकिन फिर भी मैं की हूँ। लेकिन कोशिश करें कि कभी भी bridal makeup करना हो तो बिना आई लेसेस लगाए कभी ना करें। मैं तो इनका आई लेंस कॉन्टेक्ट लेंस भी मैं लगाई थी, उसका वीडियो मेरा दूसरे चैनल दूसरे दूसरे मतलब दूसरा वीडियो में है, तो आप उसको आप देख लेना। और वो कि मैं कैसे आई लेंस में कॉन्टेक्ट लेंस लगाई हूँ, तो आप देख सकते हो। ये मैं फिर यहाँ पर आई मेकअप के आई के नीचे मैं थोड़ा सा कंसीलर मैं लगा रही थी, आप देखो, ये आप देख सकते हो। और आ, आ, मैं फिंगर से भी ऐसा नहीं था कि मैं ब्रश से ही कर रही थी, क्योंकि मेरे को तो काम कंप्लीट करना था जल्दी जल्दी, तो मैं ज़्यादा हाथ का ही यूज कर रही थी, ब्रश का मैं कर रही थी बहुत कम कर रही थी, क्योंकि ब्रश के चक्कर में पता है ब्रश कब यूज करो, जब आप स्पेशली एक शूट कर रहे हो और मॉडल तैयार कर रहे हो, आपको वीडियो बनाना है, तब सारा प्रॉपर दिखाना रहता है, तो आप ब्रश का यूज करो। यदि आपके पास कस्टमर हैं, उनको काम करना है और जल्दी करना है, तो आप जितना हो सके आप फास्ट करो और काम और अच्छा काम करो। मायने ये रखता है, आप मायने ये नहीं रखता है कि आप ब्यूटी ब्लेंडर से काम कर रहे हो कि ब्रश से काम कर रहे हो, ये मायने नहीं रखता है। काम मायने रखता है आपका काम कि आप जिस चीज़ से भी आप कर रहे हो ना, काम बहुत ही फिनिशिंग के साथ बहुत अच्छा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं तो देख लो आप ब्रश मैं तो छोड़ ही दी थी और जल्दी जल्दी मैं काम कर रही थी और काफ़ी मुझे अच्छा काम करना था, क्योंकि मैं इनको बोली थी कि आप बस एक बार भरोसा रखो, मैं काफ़ी इतना अच्छा कर दूंगी कि आप खुद को नहीं पहचान पाना पाओगे। और सच में मैं जब तैयार की थी तो ये खुद बोल रही थी कि रियली बहुत अच्छा आप किए हैं, आप खुद देख लेना, आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखो। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं पूरे चेहरे पे फाउंडेशन में लगाई हूँ और ये फाउंडेशन पीएसी का है। पीएसी का फाउंडेशन पूरे मैं तो दो तीन इसमें मिक्स मैं करके कैरलॉन का भी लगाई हूँ, पीएसी का भी लगाई हूँ और और मैं और हाँ मैक का भी मैं लगाई हूँ, मैक का भी लगाई हूँ। तो मिक्स मैच करके फ्रेंड्स आप उसको बना सकते हैं लिक्विड फाउंडेशन और बहुत ही अच्छा, मतलब बहुत अच्छा, यदि अच्छे आपके पास ब्रांड है ना फ्रेंड्स तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आता है। ये तो मैं देखी हूँ फाउंडेशन यदि काफ़ी नेचुरल इफ़ेक्ट देता है, यदि ब्रांड अच्छे हैं आपके पास तो इतना अच्छा, लेकिन वही है कि यदि आप फाउंडेशन ख़रीदते हो अच्छे ब्रांड के तो बहुत कॉस्टली आते हैं फ्रेंड्स। तो हम लोग तो फ्रेंड्स रखते ही हैं, क्योंकि मुझे चाहिए, मेरा मेरा मानना है कि जितना अच्छा काम करोगे उतना अच्छा मतलब रहता है और उससे क्या होता है और आपका नाम होता है। मेरा तो यही मानना है, कस्टमर कम पैसा दे या ज़्यादा दे ये मायने नहीं रखता। मेरा मेरे को लगता है कि काम अच्छा होना चाहिए, ताकि यदि एक का करे तो अगला आपको, अगला भी खुश हो और आपको आ, आपके पास आए। मेरा तो यही कोशिश रहता है। तो मैं तो बहुत महंगे महंगे ब्रांड में रखती हूँ और जब भी मैं करती हूँ तो काफ़ी मतलब अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। और जिसको नखरा करना है वो तो नखरा करेगा ही, वो कुछ भी कर दोगे ना तो वो नखरा करेगा ही। और जो आ, जिसको आ, कोई कोई है कि आ, कम भी करो संतुष्ट, संतुष्टि है तो सब है, और संतुष्टि नहीं वाकई मैं अच्छा मेकअप करती हूँ। मुझे आ, मुझे भी है भरोसा, क्योंकि इतना लोगों का मैं मेकअप की हूँ कि मुझे खुद याद नहीं है कि मैं कितने लोगों का की हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये आइवरी शेप, आइवरी है, केरलॉन का है। मैं थोड़ा सा उसको मैं माउथ के हाईलाइटिंग पोर्शन में मैं लगा रही थी, आइवरी शेड है। मैं बार बार फाउंडेशन को जिसका जैसे आ, क्या होता है ना, जहाँ पर जो चाहिए ना, मैं नंबर वाइज देख के स्किन देख करके जहाँ पर हाईलाइटिंग का है तो आइवरी शेड, नहीं तो और स्किन टोन के हिसाब से मैं कर रही थी, ठीक है। और आप देख सकते हो ये कंटोर मैं कर रही थी, केरलॉन का ही है कंटोर, और मुझे जल्दी जल्दी काम करना था, मैं हैंड से ही कर रही थी, ठीक है। अब ब्रश खोजने के चक्कर में पता चला इतना सारा मेरा सामान बिखरा हुआ था ना, इतना सारा मेरा। एक कोई कस्टमर आई बोल रही थी बाप रे बाप कितना रखी हैं मेकअप का, आपका देख के तो मेरे को चक्कर आ रहा है इतना सारा मेकअप का। तो फ्रेंड्स मैं रखी हूँ और बहुत सारे मैं रखी हूँ, बहुत सारा रखी हूँ। जब मेकअप करती हूँ तो इतना सारा सामान निकल जाता है कि मैं क्या बताऊँ। और कभी-कभी तो बहुत सारा हो जाता है, खुद नहीं पता होता है कि कितना सारा सामान है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छे से तरीके से काम करना रहता है, पूरा फोकस के साथ काम करना रहता है फ्रेंड्स। और आप देख सकते हो इनका बिल्कुल कोई फ़िल्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है, काफ़ी डायरेक्ट नेचुरल नेचुरल जो होता है ना वो मैं रियल रियल में शायद कहीं इससे भी खूबसूरत लग रही थी फ्रेंड्स, ये भी आप जान सक जान लो, रियल में कहीं इससे ज़्यादा। और ये देख लो मैं पाउडर सेटिंग कर रही हूँ, ये मैक का है और काफ़ी मतलब अच्छा रहता है। और मैं ठंडी के दिन में ज़्यादा मैं पाउडर सेटिंग नहीं करती हूँ, ठीक है। जहाँ पर मतलब आपको लगे कि वहाँ पर ग्रीस पड़ सकता है तो वहीं पर आ, मतलब मैं की हूँ, ठीक है। आइज़ के नीचे मैं थोड़ा सा सेट की हूँ, माउथ के राउंड थोड़ा सा सेट की हूँ, ज़्यादा नहीं सेट की हूँ, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि पाउडर पूरे चेहरे, हाँ फ्रेंड्स गर्मी में ज़रूरी होता है कि आप पूरे चेहरे पे, क्योंकि स्वेटिंग होने लगता है गर्मी में। आप कुछ भी कर लो, एयर ब्रश भी आप करोगे ना, इतना गर्मी रहता है मई जून मई के महीना में इतना गर्मी रहता है फ्रेंड्स के, मतलब उसमें क्या कितना भी एयर ब्रश भी करवा लोगे ना तो थोड़ा सा वो हिल ही जाएगा मेकअप, ठीक है। और ठंडी में आ, कोई टेंशन नहीं है, पाउडर सेटिंग करो नहीं करो, मेन होता है बेस आप बहुत अच्छे से बनाओ, बहुत अच्छा ब्लेंडिंग करो तो काफ़ी अच्छा होता है। ये काफ़ी मतलब खुश थी, इसको तो सामने शीशा था, इसको तो भरोसा ही नहीं हो रहा था मैं इतनी खूबसूरत लग रही हूँ, ये काफ़ी मतलब खुश थी फ्रेंड्स। तो आप ये देख सकते हो, आ, आम, ये और मैं ब्लशर भी लगाई हूँ। आप मैं ब्लशर है हमारे पास रेवलॉन का है, मैं उसी से लगाई। और ये देख लो हाइलाइटर मैं यूज कर रही हूँ, हाइलाइटर है हमारे पास, बहुत ही अच्छा कंपनी का है और वो है रे हाँ कलर बार का फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा होता है, रियली काफ़ी अच्छा होता है। कलर बार का है हमारे पास, वो कलर बार का है। ये डब्बा में दूसरे में मैं डाली हूँ क्योंकि गिर जाते हैं काफ़ी, तो कभी-कभी क्या होता है ना कि वो निकाल के, क्योंकि बर्बाद जब भी मैं खोलती थी ढक्कन ना तो काफ़ी मतलब छिटा जाता था, तो इसको मैं एक कंटेनर में मैं डाल के थोड़ा सा मैं रखी हूँ, जो कि इसी को मैं यूज करती हूँ। ये कलर बार के। फ्रेंड्स आप भी आप ले सकते हो यदि लेने का मन है तो, काफ़ी मतलब ऑसम है, ऑसम है, माय गॉड, बहुत बढ़िया है, तो आप उसका ले सकते हो, काफ़ी अच्छा मतलब। और ये देख सकते हो लिप कॉन लिप मतलब वो आउटलाइन मैं कर रही थी। फ्रेंड्स कभी कभी आ जा रहे हैं क्योंकि हम वीडियो बनाने वो मेकअप करने के धुन में ये भी दिखाई नहीं देता है कि रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सामने तो मेरा लग जाता है, लेकिन काम इतना फोकस रहता है काम करने पे कि पता नहीं चलता है। और ये देख सकते हो इनका फाइनल। और मैं इनका लिपस्टिक में लगाई थी रेवलॉन, ये सॉरी केरलॉन का, केरलॉन का फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा है, ठीक है। और आप देख सकते हो ये आइज़ मेकअप के नीचे में थोड़ा सा नीचे भी जैसे ऊपर मैं आई शेडो लगाई हूँ उसी तरह वो नीचे भी लगाना है और दोनों में। और कॉन्टैक्ट लेंस लगाने के बाद फ्रेंड्स आप देख देख सकते हो आइज़ कितना बड़ा दिखता है, मतलब खूबसूरत दिखता है। और आप देख लो उसको ब्लेंडिंग भी करना ज़रूरी होता है। तो ये यहाँ पर थोड़ा सा मैं हाईलाइट कर रही हूँ और ये रेवलॉन का ही है। और आई आई में थोड़ा सा मैं वाइट बेस मैं दी हूँ, ठीक है। उससे क्या होता है और मतलब आँख बड़ा बड़ा दिखता है। आई मैजिक का है, वाइट बेस आई मैजिक का है, तो मैं उसको लगाई हूँ। और आप ये देख सकते हो आई ये लाइनर से मैं काजल लगा रही हूँ, लाइनर से मैं लगा रही हूँ, ठीक है, क्योंकि वाइट बेस है तो काजल मैं लगा रही हूँ। ये है मेबलिन, ये मेबलिन का काजल है फ्रेंड्स, आई लाइनर है ये वाला मेबलिन का है। हमारे पास आ, मेरे पास फेसेस का भी है, ये मेबलिन का है। तो जो सामने दिख रहा था मैं लगा रही तो सारे वाटर प्रूफ हैं फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। आप गर्मी में यूज करो, ठंडी में यूज करो, कभी भी यूज करो, कोई कुछ भी नहीं होगा। पानी में भी आप चले जाओगे ना तो कुछ भी नहीं होगा, जैसा है मेकअप एटीजिस उसी तरह रहेगा। तो आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स टचअप करना रहता है, जैसे आप कुछ भी कर लिए, लिपस्टिक हो, इधर उधर हो, कुछ भी हो, तो भी फाइनल मतलब उसको करना रहता है, उसको अच्छे से सेट करना रहता है। और आप देख सकते हो फ्रेंड्स चेहरे पे कितना अच्छा ग्लो आ गया है और अभी एक घंटा बाद तो और अच्छा आ जाएगा ग्लो। और आप देख सकते हो काफ़ी नेचुरल और काफ़ी ही खूबसूरत लग रही थी फ्रेंड्स। और आ, आपको बीच बीच में चेक करना है, यदि आपको कुछ ब्लशर कम लगे तो आप लगा सकते हो, हाइलाइटर कम लगे तो उसको भी आप यूज कर सकते हो। पूरा रेडी करने के बाद भी फ्रेंड्स यदि कुछ कमी लगे ब्लशर या लिपस्टिक या वो, वो सब ना आप उसको कवर कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये देख लो आप मस्करा मैं लगा रही हूँ, ये मस्करा है मेबलिन का, मेबलिन का फ्रेंड्स, ठीक है। आप देख सकते हो इतने पे कितनी खूबसूरत लग रही थी। और बिंदी तो मेरा मिल नहीं रहा था फ्रेंड्स, तो मैं इनको कुमकुम लगाई थी, बिंदी था हमारे पास मिल नहीं रहा था तो मैं इनको कुमकुम लगाई, आप देख सकते हो। अब ये मैं ज्वेलरी इनको पहना रही हूँ। ज्वेलरी इनका काफ़ी सिंपल था, आप देख लो। और ये वीडियो यदि फ्रेंड्स हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं I hope कि मैं आ, मुझे भरोसा है कि मैं बहुत सारे मेकअप का वीडियो मैं आपको ला के दूंगी, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी बिज़ी होने के वजह से दिक्कत हो रहा है। नहीं, ये मेकअप का वीडियो सोच लो दस दिन बाद मैं बना के एडिट करके मैं डाल रही हूँ, क्योंकि इतना सारा इतना काम हो जाता है फ्रेंड्स, हो नहीं पाता है, बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड्स वीडियो बनाने में। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
बताइए कैसा लग रही हैं आप?
बोलो। बहुत अच्छे लग रहे हैं।
कैसी लग रही हैं?
बहुत अच्छा, मजा आ गया देखकर।
मजा आ गया ना?
फील अच्छा आ रहा है।
अच्छा की हूँ ना मेकअप?
बहुत अच्छा।
आंख ठीक लग रहा है? आईज वगैरह सब कुछ सब कुछ?
हम्म सब चीज।
आगे देखिए। अब बताइए प्रूफ के साथ अच्छी बनाई, अच्छी लग रही है ना?
बहुत अच्छा, बहुत बहुत। ए है डॉक्टर।
फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक bye, take care, love you all. यदि आप लोग को भी मेकअप करवाना है तो संपर्क ज़रूर करें। बाय, टेक।